Hello friends, welcome to your own channel the Sankhyan studies. एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का सांख्यान स्टडीज़ में। रिसर्च में हमने बहुत काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। रिसर्च का हमने टाइप्स पढ़े थे Research Design के, तो उसमें हमने पाया था कि तीन चार तरह के मेन जो टाइप्स रहते हैं Research Design के, exploratory research design, descriptive research design और Experimental Research Design हमने उसमें कवर किया था। तो हमने कहा था कि डिटेल में डिस्कस करेंगे Experimental Research Design होता क्या है, it is a very vast concept. तो इसको डिस्कस करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा दस बारह लेक्चर की सीरीज़ लगती है अलग से, अगर क्लासरूम फिनोमिना में, क्लासरूम एनवायरनमेंट में अगर हम इसको डिस्कस करें और डिटेल में, तो यहाँ तो उतना ज़्यादा कवर हो नहीं पाएगा, लेकिन हल्का हल्का ओवरव्यू आपको मैं ज़रूर दूंगा ताकि आपको ईजिली समझ आ जाए। तो Experimental Research Design होता क्या है, हमने जाना था कि Experimental Research Design में एक्चुअली जो हाइपोथेसिस टेस्टिंग होती है, हाइपोथेसिस जो हमारा एक प्रोबेबल गेस होता है, एक प्रोपोजिशन होता है, हम ये मान के चलते हैं कि ये गेस है हमारा और ये ऐसा हो सकता है फ्यूचर में, या ये हम मान के चल रहे हैं कि ऐसा ही होगा, लेकिन फ्यूचर में उसकी वैलिडिटी जो है वो अननोन है कि हो भी सकता है वैसा हो, हो भी सकता है कि वैसा ना हो। तो वो हाइपोथेसिस टेस्टिंग को ही एक्सपेरिमेंट बोला गया था कि एक चीज़ को हम टेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या हमारे पास रिजल्ट्स जो हैं वो आते हैं इस पर्टिकुलर फिनोमिना के, इस पर्टिकुलर हाइपोथेसिस के, ठीक है। तो उसी को हाइपोथेसिस बोला गया था। और हाइपोथेसिस के लिए हमने जाना था कि मेन दो चीज़ें होती है, जो दो वेरिएबल्स होते हैं, एक काउज होता है और एक दूसरा जो होता है वो इफेक्ट होता है, ठीक है। एक जो होता है वो काउज होता है, दूसरा आउटकम होती है, यानी कि इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल, जिसमें जो काउज होता था वो हमेशा ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता था और जो हमारा आउटकम या इफेक्ट होता था वो हमेशा ही डिपेंडेंट वेरिएबल था और वो डिपेंडेंट होता था हमारे इंडिविजुअल इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि काउज के ऊपर। जो काउज होगा उसका जो आउटकम आएगा वो डिपेंडेंट था, ठीक है जी। तो वो वेरिएबल्स की टेस्टिंग जो है वो Experimental Research Design थी। तो अब इसमें स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है इजीली मिल जाए। और Facebook और इंस्टा पेज जो है हमारे उनको लाइक कर लें और फॉलो करें जी। The Sankhyan studies के नाम से हमारे जो हैं वो पेजेस हैं। तो इसी में अब हम कैरी ऑन करेंगे आगे कि Experimental Research Design के आगे फर्दर क्या क्या टाइप्स होते हैं, ठीक है, किस तरह से वो वर्कआउट करते हैं, क्या उनमें होता है, क्या नहीं होता है, ठीक है जी। आज जो हम डिस्कस करेंगे मेनली इसका आधा पार्ट डिस्कस करेंगे Experimental Research Design का, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है। तो एक्सपेरिमेंट होता क्या है, सबसे पहले तो ये जान लें हल्का सा। एक्सपेरिमेंट कुछ नहीं, एक जस्ट फ्रेमवर्क होता है, एक कलेक्शन ऑफ थिंग्स होती है, या एक एनवायरनमेंट हम क्रिएट करते हैं, एक स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं जिसमें कुछ टेस्टिंग करते हैं हम उन वेरिएबल्स को, उन थिंग्स को, ठीक है, जो हम मान के चल रहे हैं, जो गेस है कि ऐसा होगा ऐसा नहीं होगा, तो उसकी टेस्टिंग हम जिस एनवायरनमेंट में करते हैं उस एनवायरनमेंट को हम जो है वो एक्सपेरिमेंट कहते हैं, ठीक है। तो Experimental Research Design भी ऐसा ही कुछ है कि हम इसमें कुछ टेस्टिंग करेंगे कि क्या वाकई ऐसा होता है या नहीं होता है। तो Experimental Research Design को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो इनफॉर्मल इनफॉर्मल एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन है और दूसरा जो है वो फॉर्मल Experimental Research Design है। इनफॉर्मल में जैसा कि आपको नाम से ही पता लग रहा है कि जिन उसमें ज़्यादा कुछ चीज़ें फॉलो नहीं करते हैं। मतलब इनफॉर्मल का मतलब है कि बहुत कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, बहुत सारी बाउंडेशन नहीं है, बहुत सारे लिमिटेशन नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हमें ज़्यादा कुछ ध्यान में नहीं रखना है, बिल्कुल हल्का सा इसमें काम होता है, ज़्यादा कुछ नहीं होता है। और जनरली सोशल साइंसेज में ये चीज़ जो है वो फॉलो की जाती है। और दूसरा जो है फॉर्मल Experimental Research Design, इसमें बहुत ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों का हमको ध्यान रखना पड़ता है, बहुत ही वास्ट और हाई लेवल की कैलकुलेशन और स्टैटिस्टिकल्स न्यूमेरिकल्स कैलकुलेशंस होती हैं इसमें। तो ये फॉर्मल होता है जिसमें बहुत एक बिल्कुल सिस्टमेटिक बहुत ही डीप में हमें हर एक चीज़ को कंसीडर करना पड़ता है। तो आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ इनफॉर्मल की, ठीक है। तो इनफॉर्मल रिसर्च डिज़ाइन, जैसा मैंने आपको हल्का सा आइडिया दे ही दिया है कि informal experimental design are those design that normally use a less sophisticated form of analysis, जिसमें बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं होता है, बिल्कुल सिंपल फॉर्म में होते हैं और उनका जो डिफरेंसेज होता है वो मैग्नीट्यूड का वो बड़ा कम होता है, ठीक है। Whereas formal experimental design offer relatively more control and use precise statistical procedure for analysis. उनमें जो है, जो फॉर्मल है उनमें बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल की ज़रूरत होती है एक्सपेरिमेंट में और बहुत ज़्यादा वास्ट लेवल की कैलकुलेशन और एनालिसिस जो है वो होते हैं। तो आप ये मान के चलिए कि इनफॉर्मल में ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होती और फॉर्मल में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लेक्सिटी और कैलकुलेशंस होती हैं। आज हम सिर्फ और सिर्फ इनफॉर्मल ही डिस्कस करेंगे क्योंकि यही आज हो जाए यही बहुत बड़ी बात है और यही अच्छे से समझ आ जाए। बाद में फॉर्मल का अलग सीरीज़ बनाएंगे। हो सकता है फॉर्मल Experimental Research Design के लिए हमें पार्ट वाइज, जैसे इसके तीन चार टाइप है, एक एक टाइप करके बनानी पड़े। तो इनफॉर्मल Experimental Research Design में तीन तरह के जो रिसर्च डिज़ाइन आते हैं, इनका नाम बड़े ध्यान से समझिएगा। पहला, before and after without control design. Before पहले, आफ्टर बाद में, कैसे? विदाउट कंट्रोल, जिसमें कंट्रोल नहीं है। क्या होता है कंट्रोल वो मैं डिस्कस करूंगा आपसे, हालांकि मैंने पहले भी बताया था। दूसरा है आफ्टर ओनली विद कंट्रोल। तीसरा है before and after with control. एक ऐसा इसमें टाइप है जिसमें कंट्रोल नहीं है लेकिन बिफोर एंड आफ्टर है। दूसरे दोनों में कंट्रोल है लेकिन एक, एक में सिर्फ आफ्टर कंट्रोल है और दूसरे में बिफोर आफ्टर दोनों है, ठीक है। अब हल्का सा आपको मैं याद दिला दूं जो हमने एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड टर्म्स पढ़ी थी जब हम Experimental Research Design पढ़ रहे थे और रिसर्च डिज़ाइन का टॉपिक कवर किया था, तो उसमें हमने बोला था एक होता है एक्सपेरिमेंट ग्रुप, एक होता है हमारा कंट्रोल ग्रुप। और कंट्रोल ग्रुप वो ग्रुप होता है जिसके ऊपर हम ट्रीटमेंट नहीं देते हैं।
जिसके ऊपर ट्रीटमेंट नहीं देते हैं, मतलब उसको हम विदाउट ट्रीटमेंट जो है वो हम क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। और एक्सपेरिमेंटल ग्रुप वो ग्रुप होता है जिसके ऊपर हम ट्रीटमेंट देते हैं। मान लो दो लोग हमने चुने, एक को हम दवाई देंगे, ठीक है, वैक्सीन देंगे, दूसरे को हम वैक्सीन नहीं देंगे। फिर देखते हैं कि क्या रिजल्ट्स हमारे पास आते हैं, ठीक है। हमने मान लो जैसे किसी को बुखार आया है, ठीक है, तो एक को हम दवाई देंगे, दूसरे को हम नहीं देंगे दवाई, दोनों पेशेंट हैं हमारे पास। तो जिसको हम दवाई देंगे वो हुआ एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, जिसके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि क्या ये दवाई काम करेगी कि नहीं करेगी। और दूसरा जिसको हम दवाई नहीं दे रहे हैं वो हुआ हमारा कंट्रोल ग्रुप, कि मतलब उसको हमने कोई ट्रीटमेंट नहीं दिया। और फिर देखेंगे कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस आता है, दवाई से फ़र्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है, दूसरे को क्या ऊपर, दूसरे के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है, बिना दवाई के ठीक हो सकता है कि नहीं हो सकता है, उसकी हालत और ज़्यादा बिगड़ती है। तो इसी तरह से दो हमारे पास रिसर्च जो है जो ग्रुप रहेंगे। तो एक तो before and after without control, एक आफ्टर ओनली विद कंट्रोल, फिर तीसरा जो है before and after with control. दो में कंट्रोल ग्रुप होगा, एक में कंट्रोल ग्रुप नहीं होगा। तो सबसे पहला जो है before and after without control design या कंट्रोल ग्रुप, ठीक है। इसमें जो बात करेंगे जी, देखिए इसमें टेस्ट एरिया जो है level of phenomena before treatment, हम क्या करेंगे, हम रैंडमली कुछ लोग जो हैं सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, ध्यान से सुनना, कुछ लोग सेलेक्ट किए। जैसे मान लो हमको ये जानना है कि क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है, किसका, इंटेलिजेंस लेवल का, या मान लो हमने ये एग्जांपल सही रहेगा जो मैं अब दूंगा कि हमने स्टैटिस्टिक्स का कोई कोर्स करवाना है, ठीक है, और उसका देखना है कि स्टूडेंट्स के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, क्या उनके स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड अंडरस्टैंडिंग जो है वो ज़्यादा हो पाती है या नहीं हो पाती है, या पहले की तरह वो नॉर्मल रहते हैं। तो हम क्या करते हैं, ये है before and after without control group. हमने सिर्फ और सिर्फ 25 लोग इसमें लिए, रैंडमली सिलेक्टेड हैं सारे लोग, 25 लोग चुने और उनका एक टेस्ट लिया। क्या किया, एक टेस्ट लिया, फिर देखा कि उनके मार्क्स कितने आए, ठीक है जी। तो टेस्ट जब किया तो उनकी परफॉर्मेंस जो थी वो मान लो 50% से कम थी सबकी, किसी के 48 मार्क्स आए, किसी के 49 आए, किसी के 50 आए, किसी के 40 आए, किसी के 0 आए, किसी के 10 आए, किसी के 20 आए। तो ये क्या था हमारा बिफोर, बिफोर हमने मतलब ट्रीटमेंट देने से पहले उनका मेजरमेंट कर लिया, ठीक है। फिर हमने उनको ट्रीटमेंट दिया, मतलब क्या, उनको स्टैटिस्टिक्स का एक कोर्स कराया 7 दिन का या 2 हफ्ते का या 1 महीने का, फिर उसके बाद उनका एक और टेस्ट कंडक्ट किया और फिर देखा कि क्या डिफरेंस आया, कि अब उनके मार्क्स जो है वो बढ़े या नहीं बढ़े, क्या फिर से वही आ रहे हैं एवरेज मार्क्स 49, 48 है ना, 50 और क्या कहते हैं 42, 0, 10, 20, या फिर बढ़े 65, 60, 75, 80, इस तरह से क्या डिफरेंस आया। तो जो ट्रीटमेंट का इफेक्ट है वो हम जो मापेंगे वो हम मापेंगे y minus x, मतलब बाद में जो हमारे रिजल्ट्स आए उससे हम माइनस करेंगे जो पुराने रिजल्ट्स थे, तो देखेंगे कि उस पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर चाइल्ड में या पूरे ग्रुप की परफॉर्मेंस में कितना डिफरेंस आया। पूरे ग्रुप की परफॉर्मेंस हम एवरेज परफॉर्मेंस मान के चलेंगे, बिफोर वाली भी और आफ्टर वाली भी, पहले की भी और बाद की भी, ट्रीटमेंट देने से पहले की, ट्रीटमेंट देने के बाद। तभी तो बिफोर एंड आफ्टर बोला गया, बिफोर मतलब ट्रीटमेंट देने से पहले और आफ्टर मतलब ट्रीटमेंट देने के बाद, ठीक है, जो सिखाया उसके बाद। तो जो बाद में जो सिखाया उसका क्या रिजल्ट आया माइनस पुराने वाले रिजल्ट, इस तरह से हम इसका ट्रीटमेंट का जो इफेक्ट है वो माप सकते हैं जी, ठीक है जी। अब आगे बढ़े, हम बात करते हैं after only with control design. After only with control design में क्या है कि इसमें देखिए आफ्टर बाद में, किसके बाद में, ट्रीटमेंट के बाद। ट्रीटमेंट जो है वो बीच का पॉइंट है, बिफोर होगा ट्रीटमेंट से पहले और आफ्टर होगा ट्रीटमेंट के बाद। ट्रीटमेंट मतलब एक्सपोजर, ठीक है। अब हम मान के चल रहे हैं after only with control design. यहाँ पे क्या होगा, यहाँ कंट्रोल डिजाइन भी है, मतलब यहाँ पे अब दो ग्रुप हुए। माना पूरी क्लास में से हमने 50 बच्चे सेलेक्ट किए, ठीक है, 50 में से 25 ऐसे जिनको हमने स्टैटिस्टिक्स का कोर्स करवाया, 25 ऐसे जिसको हमने स्टैटिस्टिक्स का कोर्स नहीं करवाया। यहाँ हमने ट्रीटमेंट देने से पहले कोई मेजरमेंट नहीं लिया, कोई टेस्ट नहीं लिया उनका कि क्या है उनके रिजल्ट्स। हमने देखा कि एक ग्रुप को हमने ट्रीटमेंट दिया, ठीक है, ट्रीटमेंट इंट्रोड्यूस्ड, और दूसरे ग्रुप को ट्रीटमेंट हमने नहीं दिया, जिसको हमने कंट्रोल ग्रुप बोला या कंट्रोल जो हमारे सैंपल्स थे, कंट्रोल सैंपल थे। और दूसरा था जो टेस्ट एरिया जिसको हमने ट्रीटमेंट दिया, यानी कि experimental area. Test test area को हम एक्सपेरिमेंटल एरिया भी बोलेंगे, ठीक है। और इसके बाद बोला जो कंट्रोल एरिया है वो उस पर कोई ट्रीटमेंट नहीं दिया, कोई स्टैटिस्टिक्स का कोर्स नहीं करवाया, और सिर्फ और सिर्फ उनकी परफॉर्मेंस मा, मापी, मेजर की, कितनी बार, सिर्फ एक बार, सिर्फ बाद में, ट्रीटमेंट के बाद मापी परफॉर्मेंस किसकी, जिनको ट्रीटमेंट दिया उनकी भी और जिनको ट्रीटमेंट नहीं दिया उनकी भी। मतलब 25 बच्चे ऐसे थे जिनको हम स्टैटिस्टिक्स का कोर्स करवाएंगे, 25 ऐसे थे जिनको स्टैटिस्टिक्स का कोर्स नहीं करवाया, ठीक है। फिर उनका टेस्ट लिया, तब देखा कि कितना फर्क आया। तो इसमें जो हम मेजर करेंगे इफेक्ट को, टेस्ट के इफेक्ट को या एक्सपेरिमेंट के इफेक्ट को, वो होगा y minus Z। मतलब ट्रीटमेंट जिनको दिया उनका क्या डिफरेंस, उनके, उनका क्या रिजल्ट आए, माइनस करेंगे उनके रिजल्ट में से जिनको ट्रीटमेंट नहीं दिया उनके रिजल्ट्स को, और इस तरह से हमें ट्रीटमेंट या एक्सपेरिमेंट का जो है वो रिजल्ट पता लग जाएगा। ठीक है जी, ये दूसरा डिज़ाइन हो गया हमारे पास। अब बात करते हैं इसका जो तीसरा डिज़ाइन है, before and after with control design. पिछला भी कंट्रोल डिज़ाइन था, मतलब पिछले में भी एक कंट्रोल ग्रुप था, उससे पिछले में कंट्रोल ग्रुप नहीं था। ठीक है, तो यहाँ बोलता है बिफोर एंड आफ्टर। अब बहुत सिंपल सा लॉजिक है, देखिए बिफोर एंड आफ्टर में जो मेजरमेंट होगी रिजल्ट्स की वो दो बार होगी, आफ्टर ओनली में सिर्फ एक ही बार होगी। अब जिसमें विद कंट्रोल होगा उसमें मतलब दो ग्रुप होंगे, और जिसमें विदाउट कंट्रोल होगा उसमें सिर्फ एक ही ग्रुप होगा। अब इसमें क्या थे, दो ग्रुप हैं। हमने फिर से क्लास को 25-25 बच्चों के में डिवाइड कर दिया, एक 25 बच्चों का ग्रुप, दूसरा 25 बच्चों का ग्रुप। एक ग्रुप को बोला हमने एक्सपेरिमेंट ग्रुप, दूसरे को बोला हमने कंट्रोल ग्रुप, मतलब जो नॉन एक्सपेरिमेंट ग्रुप है जिसको, जिसके ऊपर ट्रीटमेंट नहीं देंगे। हमने इनका भी टेस्ट लिया 25 बच्चों का और इन 25 बच्चों का टेस्ट भी लिया, रिजल्ट देख लिए कितने कितने नंबर आए। फिर एक ग्रुप को हमने जो है वो स्टैटिस्टिक्स का कोर्स करवाया 25 बच्चों के ग्रुप को, किसको, जो हमारा टेस्ट ग्रुप था, एक्सपेरिमेंट ग्रुप था, उसको हमने कोर्स करवाया, और जो हमारा कंट्रोल ग्रुप था उसको हमने कोर्स नहीं करवाया। फिर हमने दूसरी बार फिर से उनके रिजल्ट्स देखे, ठीक है, क्या रिजल्ट रहे दूसरे टेस्ट में जो हमने दूसरी बार लिया, जो हमारा एक्सपेरिमेंट ग्रुप था उसके क्या रिजल्ट आए और जो हमारा कंट्रोल ग्रुप था उसके क्या रिजल्ट आए। ठीक है जी, तो जब हम इनके रिजल्ट्स का डेविएशन फाइंड आउट करेंगे, ट्रीटमेंट का इफेक्ट फाइंड आउट करेंगे, तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे इफेक्ट को? ट्रीटमेंट का इफेक्ट हमें पता लगेगा y minus x, मतलब जो दूसरी बार टेस्ट लिया किसका, एक्सपेरिमेंट ग्रुप का, ठीक है, जिन बच्चों को हमने कोर्स करवाया उनका जो दूसरी बार हमने टेस्ट लिया उसके रिजल्ट माइनस पहले वाले की रिजल्ट, ठीक है, पहले वाले मतलब पहली बार जो टेस्ट लिया था किसका, एक्सपेरिमेंट ग्रुप का, जिनको कोर्स करवाया था उनसा, उनका जो पहले वाला रिजल्ट था, और उन दोनों के जो माइनस करके आएगा उसमें से हम कंबाइन माइनस कर देंगे दूसरा जो कंट्रोल ग्रुप था जिसको हमने कोई ट्रीटमेंट नहीं दिया उसके z minus ए, उसके दूसरे जो रिजल्ट आए उसमें से पहले तो हम पहले टेस्ट के रिजल्ट माइनस करेंगे और फिर जो बच के आएगी वैल्यू उसमें से हम टेस्ट एरिया जो एक्सपेरिमेंट ग्रुप का था उसके रिजल्ट से हम माइनस कर देंगे। इस तरह से हम जो है वो ट्रीटमेंट का इफेक्ट हमें पता लग पाएगा। तो ये था जी हमारा before and after without control, फिर था हमारा after only without with control group, और फिर हाँ था हमारा before and after with control. ठीक है जी, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
Thanks for listening, thanks for watching. Please like करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब और शेयर करें हमारे चैनल्स को, सांख्यान स्टडीज़ और सांख्यान स्टूडियो। अगर आपकी कोई क्वायरी रहती है, आपको कोई वीडियो बनवाना है या किसी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है, you can mail मी और S K Sankhyan triple six at the rate Gmail dot com call कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। अगर आपको हैंड रिटन नोट्स की कॉपी चाहिए नेट के एग्जाम के लिए, ठीक है, सॉफ्ट में या हार्ड में, then you can contact to me, आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। Thank you, thanks a lot, thank you very much.